Example नंबर 11 हमें फाइंड करना है सारे पॉइंट जिस जिस पे जो हमारा फंक्शन गिवन है ना, ये कंटिन्यूस नहीं है, डिसकंटिन्यूस है, हमें फाइंड करना है। ओके, तो पहले चेक कर लेते हैं पॉइंट वन पे क्या कंटिन्यूस है या नहीं है, क्योंकि वन पे ही वैल्यू चेंज हो रही है। एक्स की वैल्यू लेस देन वन, एक्स की वैल्यू ग्रेटर देन वन और एक्स की वैल्यू इक्वल टू वन। तो वन पे चेक करते हैं पहले तो, तो वन पे चेक करके तो at point x is equal to one, तो हमारे पास एफ ऑफ ए की वैल्यू क्या आएगी, हम वन पे चेक कर रहे हैं तो एफ ऑफ वन की बात करेंगे, क्या वैल्यू आएगी हमारे पास, एफ ऑफ वन मतलब फंक्शन की वन पे वैल्यू, तो वन किसके पास है, एक्स लेस देन वन नहीं, एक्स इक्वल टू वन, तो वन एक्स की वैल्यू यहाँ मिल रही है और फंक्शन की value x is equal to one पे क्या आउटपुट मिल रहा है, ज़ीरो मिल रहा है, तो एफ ऑफ वन क्या आएगा हमारे पास, बताओ, ज़ीरो आएगा ना, क्योंकि एफ ऑफ वन हमारा ज़ीरो आएगा। अब निकालते हैं लेफ्ट हैंड लिमिट, तो limit x tends to a minus h, a हमारा वन है तो वन माइनस एच, ए हमारा वन क्यों है, क्योंकि हम वन पे चेक कर रहे हैं, है ना, तो ए माइनस एच क्या है हमारे पास, वन माइनस एच और एफ ऑफ एक्स, तो वन माइनस एच के लिए एफ ऑफ एक्स में क्या लूँ बताओ, ये लूँ कि ये लूँ, तो क्या करेंगे हम, लेना हमें तो ऊपर वाला है। अब ऊपर वाला क्यों ले रहा हूँ मैं, सुनो आप, हमेशा ऊपर वाला नहीं लेना, कई बार ये ऊपर लिखा हो नीचे लिखा हो। देखो ए माइनस एच कर रहा हूँ मतलब वन माइनस एच कर रहा हूँ, एच की वैल्यू आप कोई सी छोटी सी वैल्यू ले लो, मतलब zero point zero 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 one ले लो, मान लो कुछ भी वो ले सकते हो आप। तो वन माइनस समथिंग करूँगा मैं, तो वन माइनस समथिंग करने के बाद मुझे एक्स की वैल्यू क्या मिलेगी, एक्स की वैल्यू क्या मिलेगी, वन से छोटी मिलेगी, और वन से छोटी के लिए कौन सा फंक्शन डिफाइन है, x less than one, x greater than one. X की वैल्यू छोटी किसमें मिलेगी, वन से, इसमें मिलेगी, एक्स लेस देन वन, तो हमें फंक्शन की वैल्यू क्या लेनी है, एक्स प्लस टू लेनी है। इसमें क्या हो रहा है, एक्स ग्रेटर देन इसमें वन है तो एक्स की वैल्यू वन से बड़ी मिलेगी, तो ये हम नहीं लेंगे, अभी हमें इसको लेना है, तो एक्स प्लस टू लेना है हमें। अब ना जहाँ पे एक्स हो वहाँ पे वन माइनस एच पुट कर दो, तो limit h tends to zero, और जहाँ पे एक्स हो वहाँ पे वन माइनस एच पुट करना है हमें, तो one minus h plus two. अब जहाँ पे एच हो वो ज़ीरो पुट कर दो, तो वन प्लस टू क्या आएगा हमारे पास, थ्री आएगा। अब निकालो राइट हैंड लिमिट निकाल लो, ये हमने लेफ्ट हैंड लिमिट निकाल लिया है, तो limit x tends to a plus h, a plus h मतलब वन प्लस एच, तो one plus h f of x, तो क्या लूँ f x, f of x की वैल्यू में वन प्लस एच मतलब वन प्लस समथिंग मतलब वन से बड़ा, वन से बड़ा ये वाला है, एक्स माइनस टू लेना है हमें, एक्स माइनस टू, तो हमें क्या वैल्यू मिलेगी, one limit H tends to zero, जहाँ पे एक्स हो वहाँ पे वन प्लस एच पुट कर दो तो one plus h minus two, तो सॉल्व करके मिलेगा हमें one minus two minus one, h हमारा ज़ीरो पे जा रहा है तो ज़ीरो हो जाएगा। समझ में आती है बात ये छोटी सी? मैं ये क्यों बता रहा हूँ कि क्या लेना है क्या नहीं लेना, क्योंकि ना कई बार ये ऊपर लिख देते हैं, कई बार ये नीचे लिख देते हैं, तो कंफ्यूज ना हो आप कि कौन सा राइट हैंड लिमिट है और कौन सा लेफ्ट हैंड लिमिट है। ओके, ये याद रखना, ये वाला फॉर्मूला याद रखना, ठीक। अब हमने चेक कर लिया क्या ये इक्वल आ रहे हैं, नहीं आ रहे इक्वल, तो हमारा f of a not equal to left hand limit, limit x tends to one minus h f of x not equal to limit x tends to one plus h f of x. F of x की वैल्यू क्या क्या है, ये है और ये है, ठीक है। तो हमने चेक कर लिया कि हमारा इक्वल नहीं आ रहा, तो दिस इम्प्लाइज, क्या इम्प्लाई हो रहा है कि हमारा जो एफ ऑफ एक्स है वो कंटिन्यूस नहीं है, is not continuous at point, किस पॉइंट पे चेक किया था हमने अभी, एक वन पे चेक किया है, तो is not continuous at point, जगह नहीं है उधर, एट पॉइंट वन। ओके, तो हमने ये फाइंड कर लिया कि कंटिन्यूस नहीं है पॉइंट वन पे। अब चेक करते हैं कि वन के अलावा क्या सब्जी कंटिन्यूस है, तो कर लो आराम से कर सकते हो। ये कैसे करेंगे, तो हमने वन पे चेक कर लिया, अब चेक करते हैं एक्स की वैल्यू जब लेस देन वन होगी तब क्या होगा, ठीक है। ये कंडीशन ले लेते हैं वन, फर्स्ट कंडीशन ले लेते हैं when x less than one, okay, तब हमारे पास एफ ऑफ एक्स की वैल्यू क्या आएगी, लेस देन वन में एक्स की एफ ऑफ एक्स की वैल्यू हमें मिल रही है एक्स प्लस टू, तो इक्वल टू में एक्स प्लस टू। तो किस पॉइंट पे कंटिन्यूस चेक करूँ मैं, बताओ हमें किस पे चेक करना है, किसी पे चेक कर लेते हैं। तो कोई भी एक पॉइंट ले लो, मान लो कि ले लेते हैं हम point, let point, point C, okay, और सी हमारा कोई भी रियल नंबर है, मतलब नहीं है, ठीक है, C is any real number, लेकिन रियल नंबर क्या होना चाहिए, छोटा होना चाहिए वन से, तो लेस देन वन, ओके, कोई भी रियल नंबर है लेस देन वन है, हमने सी डिफाइन कर लिया। अब क्या करेंगे हम, बस इसमें पुट करेंगे और आंसर निकालेंगे। तो क्या फॉर्मूला पुट करूँ मैं, ये वाला पुट कर लेता हूँ, जल्दी हो जाएगा, दोनों एक ही फॉर्मूले हैं ये, बस इसमें ना इसको इन्होंने एक्सपेंड कर दिया। जब भी आपको ना less than equal to sign दिखे तब इसमें ये यूज़ कर लिया करो। जब हमारे पास ऐसा कोई कंडीशन ना हो, जैसे इसमें कोई कंडीशन ऐसा नहीं है f of x equal to x plus two, हम बस लेस देन के लिए चेक कर रहे हैं तो एक्स प्लस टू, तो यहाँ पे ये वाला यूज़ कर लो, बस दो स्टेप करना होता है, एफ ऑफ वन निकाल, एफ ऑफ सी निकालना है हमें और limit x tends to c f of x निकालना है, क्योंकि हमें सी पे चेक करना है। तो एफ ऑफ सी निकालोगे तो क्या वैल्यू आएगी हमारे पास, जहाँ पे एक्स हो वहाँ पे सी पुट कर दो तो सी प्लस टू मिल जाएगा हमें। और हम लिमिट निकालेंगे तो लिमिट एक्स टेंस टू कहाँ पे चेक कर रहे हैं हम, सी पे चेक कर रहे हैं, तो एक्स टेंस टू ए था, यहाँ पे सी हो जाएगा, और एफ ऑफ एक्स और एफ ऑफ एक्स की वैल्यू क्या है हमारे पास, limit x tends to c, f of x की वैल्यू है हमारे पास एक्स प्लस टू, तो एक्स प्लस टू, तो क्या वैल्यू मिलेगी हमें, जहाँ पे एक्स वहाँ पे सी कर दो तो सी प्लस टू, तो यहाँ पे भी सी प्लस टू मिला, यहाँ पे भी हमें सी प्लस टू मिला। तो यहाँ से हमें पता चलता है कि हमारी कंडीशन जो है सेटिस्फाई हो रही है, तो हमारा एफ ऑफ सी इक्वल मिला हमें limit x tends to c f of x के। दिस इम्प्लाइज कि जो हमारा एफ ऑफ एक्स है, ठीक है, ये वाला इज इक्वल टू लिख देता हूँ x plus two is continuous function at x is equal to c पे, सी पे कंटिन्यूस है, हमने प्रूव कर दिया। और सी हमारा क्या है, सी हमारा कोई भी रियल नंबर है लेस देन वन, ठीक है। तो हमने प्रूव कर दिया कि जो हमारा एफ ऑफ जो भी एक्स है, एफ ऑफ एक्स हमारा लेस देन वन पे कंटिन्यूस है, same to same greater than one पे भी कंटिन्यूस ही होगा। आप चाहो तो चेक कर सकते हो आराम से। कैसे चेक करोगे, यहाँ पे कंडीशन जहाँ पे मैंने एक्स प्लस टू लिखा है, आप एक्स माइनस टू लिखो और यहाँ पे एक्स ग्रेटर देन वन लिख दो और सेम टू सेम यही पूरा पूरा काम करो और चेक करो, आपका कंटिन्यूस ही आएगा। ओके, और थैंक यू फॉर वॉचिंग। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like and subscribe. Thank you so much.